अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to Sultana kitchen. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गोभी पकौड़े की रेसिपी। रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे फटाफट से सब्सक्राइब कर दें, शेयर और लाइक भी करें और हाँ, साथ में लगा बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं, जिससे मेरे आने वाले नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके पास आराम से पहुँच जाए। तो चलिए चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। मैंने लिया है एक बड़े साइज़ का फूल गोभी, इसे अच्छे से वॉश कर लिया है और छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। देखिए इतने बड़े टुकड़े होने चाहिए। आप इसी साइज़ के टुकड़े काटें। एक बर्तन में मैंने पानी गर्म होने के लिए चढ़ा रखा है, उसमें मैंने ऐड किया है वन टेबल स्पून नमक। अब इसमें मैं गोभी के टुकड़ों को ऐड कर दूंगी। गोभी के टुकड़ों को हम ब्लांच करेंगे। इसे हमें सिर्फ तीन से चार मिनट तक पकाना है। ये देखिए तीन मिनट हो गए हैं, गोभी का कलर हल्का सा चेंज होने लगा है। अब ये वाइट से हल्के पीले हो गए हैं। बस यही इसकी पहचान है। आप इस स्टेज पर गैस बंद कर दें। ख्याल रखें कि गोभी को हमें चार मिनट से ज़्यादा नहीं बॉईल करना है। अगर ये ज़्यादा पक गए तो फिर पकौड़े बनाने में हमें परेशानी हो सकती है। मैंने इसका सारा पानी ड्रेन कर दिया है और इसे साइड में रखते हैं। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक हम बैटर तैयार करेंगे। मैंने लिया है दो कप बेसन, साथ में जाएगा हाफ टी स्पून लहसुन का पेस्ट, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून भुने ज़ीरे का पाउडर, क्वार्टर टी स्पून काली मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून नमक, वन फोर्थ टी स्पून काला नमक, क्वार्टर टी स्पून हींग, क्वार्टर टी स्पून अजवाइन, थोड़े से कटे हुए हरी धनिया के पत्ते। अब हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करना है और इसका एक थिक घोल तैयार करना है। थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके इसे काफ़ी अच्छे से फेंट लेंगे। ये देखिए ऐसी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए इसकी। अब ये बैटर हमारा रेडी है। अब चलिए हम पकौड़े तलते हैं। एक पैन में मैंने तेल गर्म कर रखा है। एक एक करके हम फूलगोभी के टुकड़ों को उठाएंगे, उसे बैटर में ऐसे डिप करेंगे और उसे तेल में डालते जाएंगे। इसी तरह से हम सभी टुकड़ों को बैटर में डिप करते हुए तेल में डालते जाएंगे। अगर आपको लगे कि बैटर ज़्यादा पतला हो गया है तो आप उसमें थोड़ा सा बेसन ऐड कर सकते हैं और अगर लगे कि कंसिस्टेंसी गाढ़ी है तो थोड़ा सा पानी ऐड कर दीजिए। बस गोभी अच्छे से कोट हो जाने चाहिए। दो से तीन मिनट तक हम एक साइड पर इसे फ्राई करेंगे, फिर उसे पलट देंगे।
इसी तरह पलटते हुए हम इसे चारों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। फ्लेम को मैंने मीडियम कर दिया है। गोभी हमारे पहले से ही पके हुए हैं, इसलिए उन्हें पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। बस जैसे ही पकौड़ों पर सुनहरा कलर आने लगे हम इसे बाहर निकाल लेंगे। ये लीजिए, पकौड़े गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब हम उन्हें बाहर निकाल लेते हैं। इसी तरह हम बाकी के सारे पकौड़े भी तल लेंगे। ये लीजिए, हमारे सारे पकौड़े तलकर बिल्कुल तैयार हैं। अब मैं इसे सर्व कर लेती हूँ हरी धनिया की चटनी और सॉस के साथ। बहुत ही टेस्टी पकौड़े तैयार हुए हैं, बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट। ये देखिए, मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। बस अब इन्हें चटनी में डिप कीजिए और सॉस के साथ इसका मज़ा लीजिए। बहुत ही यम्मी है फ्रेंड्स। अगर मेरी बात का यकीन नहीं तो आज ही इसे ट्राई करें आप। और अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आती है तो कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगली नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।